मेरा नाम है नमन और आप देख रहे हैं एंडरो वाइड रास के अपने इस विड़े में आपको बताने वाला हूँ कि हमारे Poco F1 डिवाइस में एक नया अपडेट आ जुका है तो अगर आपका Poco F1 डिवाइस अभी भी MIUI 9 पे चल रहा होगा तो इसका साइज जादा होगा यानि 1 GB से बड़ा होगा बट अगर आपका डिवाइस लेटेस्ट MIUI 10 पे चल रहा होगा तो इस पे आपको सिर्फ 175 MB का एक अपडेट देखने को मिलेगा तो simply आप about phone में system updates में जाके देख सकते हैं और यहाँ पे आपको ये update मिल जाएगा और simply इसे install कर सकते हैं यहाँ पे देख सकते हैं अगर आपको इसका change log पढ़ना है तो change log पढ़ सकते हैं वीडियो को थोड़ा सा पॉश करके अगर आपको change log के बारे में जानना है तो मैं उसके लिए एक दूसरा वीडियो बनाऊगा इस वीडियो मुझे बस यही बताना था कि यह update आ चुका है ह बैटरी परसेंटेज तो शायद बैटरी परसेंटेज वाला जो इशू था वो fix कर दिया है optimize theme option for status bar icon तो status bar icon में भी कुछ changes किये गए हैं यहाँ पर कुछ चीज़ें optimize की गई हैं और fingerprint recognition को भी थोड़ा सा stable बनाया गया है तो यह कुछ basic से change log हैं अगर full change log देखना है तो आप म अपडेट कर लेता हूं और आज की वीडियो मुझे फिलाल इतना ही बताना था कि यह अपडेट आ चुका है हमारे बोको एफ़न डिवाइस में MIUI 10 का version 10.0.6.0 और यह Android Oreo पे based है Android Pie अभी नहीं आया है इसमें अगर आपको Android Pie यूज़ करना है पोको एफ़न में तो उसके ल इसके हैं आपने वो भी कॉमेंट जरूर करिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए कि मैं अच्छा की टेक रेलेटेड इंफॉमेटिव डिस लेके आता रहता हूं और थैंक्स पर वाचिंग दिशुड़ मिलते ने कुड़ु में